Hello बच्चों, this is Arya, welcome to learn it all. तो हम फिर से चल रहे हैं subtraction पढ़ने। Subtraction में हम आज क्या पढ़ेंगे कि हम कैसे प्रूव करेंगे कि हमारा आंसर करेक्ट है, हम चेक कैसे करेंगे कि हमने जो subtraction किया है वो सही है या गलत है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कुछ subtraction फैक्ट्स। तो चलिए आज की class स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों हमने एक क्वेश्चन एग्जांपल लिया है, ठीक है। इसको पहले हम सॉल्व करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे कि हमारा जो आंसर आ रहा है वो सही है या गलत। तो जिसमें से हम माइनस करते हैं वो होता है माइनुएंड, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। जिसको माइनस या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं वो होता है सबट्रहेंड, और जो उसका आंसर आता है उसको बोलते हैं डिफरेंस। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। एट में से ज़ीरो जाएगा तो एट आएगा। अब हम टू में से एट सब्ट्रैक्ट करेंगे। टू में से एट तो सब्ट्रैक्ट होगा ही नहीं क्योंकि एट बहुत बड़ा है, टू बहुत छोटा है। तो हम क्या लेंगे, कैरी। टू जो है ज़ीरो से मांगेगा, ज़ीरो के पास खुद कुछ नहीं है तो वो क्या करेगा, आगे से कैरी मांगेगा। ये हो जाएगा सेवन, ये इसको कैरी देगा, ये हो जाएगा टेन। लेकिन अब टू वाले को भी तो चाहिए, तो जब टू वाले, ये क्या हो गया टेन। अब जो है टेन जो है टू वाले को जब दे देगा तो ये क्या हो जाएगा ट्वेल्व, और जब टेन देगा वन डिजिट तो ये हो जाएगा नाइन। ठीक है, I hope so आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि पिछली class में मैंने ये पढ़ाया भी था आपको। फिर ट्वेल्व में से एट सब्ट्रैक्ट करेंगे आ जाएगा फोर। उसके बाद नाइन में से टू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा सेवन। उसके बाद सेवन में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आएगा सिक्स, और फाइव में से फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन, नाइन में से सिक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री। अब अगर हमें चेक करना हो कि क्या हमने जो subtraction किया है वो सही है, मतलब जो हमने घटाया है या माइनस किया है वो सही आया है या नहीं, तो हम क्या करते हैं, डिफरेंस और सबट्रहेंड को ऐड कर देते हैं। अगर वो माइनुएंड के इक्वल आ जा रहा है तो इसका मतलब हमने जो subtraction किया है वो सही किया है। तो चलिए इसको चेक करते हैं। तो बच्चों मैंने अभी बताया ना कि जब हमें चेक करना हो तो हम क्या करते हैं, जो डिफरेंस होता है और जो सबट्रहेंड होता है उसको ऐड कर लेते हैं। अगर वो माइनुएंड के इक्वल आ गया तो हमारा जो subtraction है वो सही है। तो चलिए इसको मैं पुट करती हूँ वहाँ पर। तो यहाँ पे पहले हम कॉलम ड्रॉ कर लेंगे वन से लेके लाख तक, one tens hundred thousand ten thousand and यहाँ पे क्या आ गया लाख। तो अब चलिए पुट करते हैं। तो हमारा जो डिफरेंस आया है वो क्या है, three one six seven four eight. Next हमारा जो सबट्रहेंड है वो कितना है, six four one two eight zero. अब आप देख रहे हैं ना, मैंने सेम ये दोनों डिजिट्स को यहाँ पुट कर लिया है। ये है सबट्रहेंड, ये है डिफरेंस। अब हम इसको क्या कर लेंगे, ऐड।
क्या कर रहे हैं बच्चों, इसको ऐड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या आ रहा है, eight, eight plus zero eight आता है, फोर प्लस एट कितना होता है ट्वेल्व, वन गया यहाँ कैरी, ठीक है। सेवन प्लस वन कितना हो जाएगा एट, एट प्लस टू कितना हो जाएगा टेन, जी यहाँ पे वन गया कैरी। सिक्स प्लस वन कितना होता है सेवन, सेवन प्लस वन कितना हो जाएगा eight, next four plus one कितना हो जाएगा फाइव, सिक्स प्लस थ्री कितना हो जाएगा नाइन। अब आप देख रहे होंगे जो आंसर आया है डिफरेंस और सबट्रहेंड को ऐड करने पे वो माइनुएंड के इक्वल आया है, मतलब nine lakh fifty eight thousand twenty eight और हमारा आंसर भी आया है nine lakh fifty eight thousand twenty eight. तो इसका मतलब जो हमने subtraction किया है वो करेक्ट है। तो इस तरह से जब जब भी आप सब्ट्रैक्ट करें और आपको डाउट लगता है कि वो सही है या गलत, तो इस तरह से अगर आप डिफरेंस और सबट्रहेंड को ऐड कर लेंगे और वो माइनुएंड के इक्वल आ जाएगा तो आपका आंसर करेक्ट होगा। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो बच्चों हमारा नेक्स्ट टॉपिक है subtraction फैक्ट्स। लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले अगर आपको कोई भी डाउट हुआ होगा जो मैंने आपको अभी सिखाया है चेकिंग the subtraction, कैसे subtraction को चेक करते हैं कि हमने सही किया या गलत, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर नेक्स्ट जो है डिटेल वीडियो बना दूंगी, या कोई और टॉपिक होगा तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं subtraction फैक्ट पे। यहाँ क्या है, subtracting zero from a number, मतलब किसी नंबर में से ज़ीरो को सब्ट्रैक्ट करना। नेक्स्ट है subtracting one from a number, किसी नंबर में से वन सब्ट्रैक्ट करना। नेक्स्ट है subtracting a number from itself, मतलब किसी नंबर को खुद से ही सब्ट्रैक्ट कर देना। सब्ट्रैक्टिंग टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड। तो चलिए हम इसको डिटेल वाइज देखते हैं, एक एक को हम डिटेल वाइज सॉल्व करेंगे और समझेंगे। तो बच्चों हमारा पहला subtraction फैक्ट क्या है, subtracting zero from a number, मतलब किसी नंबर में से ज़ीरो को सब्ट्रैक्ट करना। तो क्या लिखा है, if we subtract zero from any number the answer is the number itself. इसका मतलब ये है जब आप किसी नंबर में से ज़ीरो को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो जो नंबर होगा वो खुद ही आंसर होगा। जैसे for example six hundred sixty six में से ज़ीरो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर क्या आएगा, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सिक्स, ठीक है। Six thousand six hundred sixty six में से माइनस करेंगे ज़ीरो तो आंसर क्या आएगा, six thousand six hundred sixty six. तो इसी तरह चाहे आप वन में से ज़ीरो माइनस करिए तब भी आंसर वन होगा, टू में से माइनस करिए ज़ीरो आंसर टू होगा, टू हंड्रेड में से ही क्यों ना माइनस कर लीजिए ज़ीरो तब भी आंसर सेम, जो माइनस कर रहे हैं मतलब जिससे माइनस कर रहे हैं ज़ीरो को वही उसका आंसर होगा। लेकिन अगर हम किसी डिजिट से ज़ीरो में से माइनस करेंगे तो वो डिफरेंट होगा अगर वहाँ पर कोई और डिजिट एडेड है तो। तो I hope so आपको subtracting zero from a number समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट फैक्ट पे। तो बच्चों हमारा नेक्स्ट subtraction फैक्ट क्या है, subtracting one from a number. जैसे हमने एडिशन में देखा था ना, हम वन ऐड करते थे तो हमें क्या मिलता था, सक्सेसर। वैसे जब वन माइनस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, प्रीडेसर। तो चलिए देखते हैं, when we subtract one from a number we get the predecessor of that number. मैंने आपको प्रीडेसर और सक्सेसर बताया था ना नंबर सिस्टम में। अगर आपको नहीं पता है प्रीडेसर और सक्सेसर क्या होता है तो आप पिछली वाली नंबर सिस्टम वाली वीडियो देख सकते हैं। तो बच्चों, जिन बच्चों को नहीं पता है कि प्रीडेसर और सक्सेसर क्या होता है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैंने नंबर सिस्टम में पढ़ाया हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे दूँगी, तो आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं कि प्रीडेसर और सक्सेसर होता क्या है। यहाँ पे आप समझ लीजिए प्रीडेसर मतलब होता है कि किसी डिजिट में से हम वन माइनस कर देंगे तो वो प्रीडेसर होगा, और सक्सेसर मतलब जब हम प्लस करते हैं, ठीक है। तो अभी हम subtraction की बात कर रहे हैं, उसके फैक्ट की बात कर रहे हैं, तो इसमें क्या है, when we subtract one from a number we get the predecessor of that number. मतलब हम किसी भी डिजिट या किसी भी नंबर में से माइनस करेंगे वन को तो हमें क्या मिल जाएगा, उसका प्रीडेसर। जैसे देखिए यहाँ पर क्या है, फोर हंड्रेड फोर्टी फोर में से हम माइनस वन कर रहे हैं, तो जब वन माइनस करेंगे तो वंस प्लेस से ही तो माइनस होगा, तो इस वाले वाले फोर में से क्या हो जाएगा, वन माइनस हो जाएगा। बच्चों अगर हम एक घटा दें तो क्या आ जाएगा, फोर हंड्रेड फोर्टी थ्री। तो ये इसका प्रीडेसर है, ठीक है। किसी भी नंबर में, चाहे यही ज़रूरत नहीं है, कोई भी नंबर हो उसमें से आप वन माइनस करते हैं तो जो नंबर आएगा वो उसका प्रीडेसर होगा। जैसे देखिए four thousand four hundred forty four में से माइनस करेंगे वन, वन क्या है, वंस प्लेस पे है तो वंस प्लेस से ही माइनस होगा, ठीक है। उसके बाद आंसर क्या आ जाएगा, four thousand four hundred forty three. तो ये इसका प्रीडेसर है। और यही नहीं, अगर मान लीजिए यहाँ ट्वेंटी फोर होता और मैं उसमें से वन माइनस करती तो इस ट्वेंटी फोर का प्रीडेसर क्या आता, ट्वेंटी थ्री। और यही नहीं, अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे ले लेती हूँ वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर, आप कोई भी डिजिट ले सकते हैं, अगर मैं उसमें से वन माइनस कर दूंगी तो क्या आ जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री। तो ये इसका प्रीडेसर है, ठीक है। माइनस वन करेंगे तो प्रीडेसर आ जाएगा, प्लस वन करेंगे तो सक्सेसर आ जाएगा। यहाँ पर subtraction फैक्ट में ये भी एक फैक्ट है कि माइनस वन करने पे हमें प्रीडेसर ऑफ अ नंबर मिल जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट फैक्ट पे। तो बच्चों हमारा नेक्स्ट फैक्ट है subtracting a number from itself. Subtracting a number from itself का मतलब है खुद के नंबर से खुद को माइनस कर देना। जैसे मान लीजिए आपके पास टू चॉकलेट्स थी, टू चॉकलेट्स किसी को दे दिया, किसी ने ले ली, तो आपके पास कितनी बची, ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पे समझते हैं, when we subtract a number from itself the answer is zero. हम जब किसी भी नंबर को किसी से माइनस कर देते हैं, मतलब उसी नंबर से माइनस कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो। जैसे मान लीजिए forty four thousand four hundred forty four में से हमने माइनस कर दिया forty four thousand four hundred forty four को, तो आंसर क्या है, zero. Same four hundred forty four में से हमने माइनस कर दिया फोर हंड्रेड फोर्टी फोर को, तब भी क्या आंसर आएगा, ज़ीरो। वही नहीं, अगर मान लीजिए आप ट्वेंटी में से ट्वेंटी को माइनस कर दें तब भी ज़ीरो ही आएगा। मान लीजिए फोर में से फोर को माइनस कर दें तब भी ज़ीरो ही आएगा। तो मतलब सेम नंबर में से सेम को माइनस करने पे, उसी नंबर को माइनस करने पे आंसर क्या आता है, ज़ीरो। तो I hope so आपको ये वाली भी फैक्ट समझ में आ गई होगी। चलते हैं नेक्स्ट फैक्ट पे। तो बच्चों हमारा नेक्स्ट और लास्ट फैक्ट है ये subtraction फैक्ट्स का, subtracting tens, hundred and thousand, ठीक है।
इसमें क्या है कि हम देखेंगे कि हम जब टेंस को माइनस करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या आता है हंड्रेड को और थाउजेंड को। जैसे while subtracting ten, hundred और thousand from a number the digit in the tens, hundred और थाउजेंड प्लेस डिक्रीजेज बाय one. मतलब जब हम टेंस टेन को माइनस करेंगे तो टेंस वाले प्लेस पे वन माइनस हो जाएगा, हंड्रेड को माइनस करेंगे तो हंड्रेड वाले प्लेस पे माइनस वन हो जाएगा, थाउजेंड वाले को माइनस करेंगे तो थाउजेंड प्लेस पे माइनस वन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे लिखा है if the digit at any place is zero then we need to regroup. अगर कहीं किसी डिजिट पे ज़ीरो है तो उसको माइनस करने के बाद तो वन तो आएगा नहीं, तो उसको क्या करना पड़ेगा, रीग्रुप करना पड़ेगा। तो चलिए पहले इसका एग्जांपल देखते हैं। Eighty eight thousand eight hundred eighty eight में से हम माइनस टेन कर रहे हैं, तो आप देख रहे हैं ना कि टेन क्या है, टेन ये है, तो टेंस प्लेस पे ही तो डिफरेंस आएगा। एट में से ज़ीरो जाएगा तो क्या आएगा एट, एट में से वन गया तो आ गया सेवन, और सारे डिजिट सेम रहेंगे क्योंकि उसके नीचे कोई नंबर है ही नहीं सब्ट्रैक्ट करने को, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा ना टेंस को माइनस करने पे टेंस पे डिफरेंस आया माइनस वन का, ठीक है, मतलब माइनस हमने वन कर दिया वहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं एटी एट थाउजेंड में से सेम नंबर में से हम हंड्रेड माइनस करेंगे तो डिफरेंस कहाँ पर आ रहा है, हंड्रेड वाले प्लेस पे, मतलब एट में से माइनस वन हो जाएगा सेवन। फिर उसके बाद eighty eight same eighty eight thousand eight hundred eighty eight में से हम थाउजेंड को माइनस करेंगे तो डिफरेंस कहाँ पे आ रहा है, थाउजेंड प्लेस पे। यहाँ पे आप देखेंगे कि वन नंबर माइनस हो जा रहा है और आ रहा है सेवन। तो I hope so आपको ये वाला फैक्ट भी समझ में आ गया होगा। इसमें बेसिकली क्या है कि जो जितना मान लीजिए टेन माइनस कर रहे हैं तो टेंस वाली प्लेस पे डिफरेंस आ रहा है, हंड्रेड माइनस कर रहे हैं तो हंड्रेड वाले प्लेस पे डिफरेंस आ रहा है, थाउजेंड माइनस कर रहे हैं और तो थाउजेंड के प्लेस पे डिफरेंस। लेकिन जब ये सब माइनस कर रहे हैं तो माइनस वन का ही डिफरेंस आ रहा है, मतलब हम कोई भी डिजिट हो उसमें से माइनस वन करेंगे, जो भी डिजिट आएगी उसका आंसर हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे एट में से वन माइनस कर दिया सेवन, ठीक है, लेकिन अलग अलग प्लेसेस पे। तो I hope so आपको ये वाला इफेक्ट समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही बच्चों, जो भी डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर अप कर लूँगी। तो आज की class यहीं पे ख़त्म करते हैं बच्चों, और नेक्स्ट कुछ और टॉपिक्स बचे हैं subtraction के, वो भी हम नेक्स्ट वीडियोस में कवर कर लेंगे। तो bye bye and have a nice day.